पूरा देश आपकी किताबे पढ़ता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो लोग नहीं जानते हैं मैं चाहता हूँ कि आप हमारे इंट्रिव्यू के दौरान वो सारी चीजों का बता है जो लोगों को नहीं पता है और वो भी बता है जो लोगों को पता है बाबा साब के इतिहास के बारे में थोड़ी सी नज़र डाले धन्यवाद सुनेंद्र जी आपने जो प्रश्णी किया है इसके उत्तर बहुत परकार से दिये जा सकते हैं पर मैं जब मानता हूँ वो यह मानता हूँ कि जब बाबा साहिब डांक्टर अंबेटकर का भारत वर्ष में प्राद रुभा हुआ उस समय जो सामाजिक इस्तिति थी उसी जो जकडन थी वो इतनी फूल प्रूफ थी किस कि जो सादू संत हमारे समान के जोग हैं जिनके हम संतान हैं वो भी जो काम अपने युग में ना कर पाए वो बाबा साहिब डांक्टर मेटकरने कर दिखाया। उसे मेरी भेट होगी समाज की मुक्ति होगी मगर बाबा साहिब डांग ट्रम्बिट करका जब यूग आता है एक गलती हुई कि बड़ी एथियास से गलती होती है हीरन है आप जानते हीरन जब दोड़ता है वो चीते से ज्यादा उसके रफ्तार होती है मगर मारक अप खाता ह है उसकी एक चोकड़ी होती है उसका जो दोड़ता है ऐसे करके ऐसे ऐसे करके ऐसे उसको रिदिम कहते हैं हमारे हिंदी में उसको चोकड़ी कहते हैं वो जब चोकड़ी भूल जाता है तो उसकी टांगे इलज जाती है और गिर जाता चीता उसको पकड़ लेता है तो बाब अब से पहले यहां के समाजिक ताने बाने में ना मोगलों ने कोई हस्तक्षिप किया, ना पुर्तगालियों ने कोई हस्तक्षिप किया, ना अंग्रोजियों कोई हस्तक्षिप किया, हस्तक्षिप वो इसलिए नहीं करना चाते थे, वो यहां पर इन पर हुकूमत करना चाते यहां से साधन इकठे करके अपने मुल्क में ले जाना चाहते थे वो तो शाशक थे मगर असल में तो लुटे रहे थे एक तरीके से मगर उनके आने से अंग्रेजों के आने से हमारे लिए जो सबसे बड़ा वर्दान साबित हुआ वो यह हुआ कि हमें कुछ अधिकार मिले अ अधिकार नाम का हमारे से मतलब नहीं था बनुस मृति ने सारे अधिकार हिन हमको कर दिया धोके रख दिया मगर अंग्रेजों ने जब मिलेटरी में जो भी आदमी होगा वो पढ़ेगा जरूर तो राम जी राओ और उनके जो पिता जी सकपाल थे मालो जी सकपाल जब वो वहाँ पढ़ाते थे उन्हों बावा साब को भी पढ़ाया बावा साब ने खुद अपने पिता जी के बारे में लिखाए कि मुझे अंग्रेज जी का ग्यान जो मेरे पिता मुझे दे देते थे उसके बाद में कोई न दे पाया तो शिक्षा आई और शिक्षा आई तो हमा करेंगे ना हम क्या कहते हैं कि अंग्रेज जब भारत वर्ष में आए यह बहुत बुरा हुआ कि बहुत दिनों के बाद आए उनको दो-चार साल पहले दो-चार सो साल पहले हजार साल पहले आना था और हमारे सामाजिक इस्थिति में परिवर्टन लाना था मगर जब यहां से गए उससे ज़्यादा दुख इस बात का है कि वह बहुत जल्दी चले गए कारण क्या है कि उनके अंग्रेज ना आते तो इस देश को फूरे ना मिलत है कि अगर यह अंग्रेज नाते तो बाबासाहब उनको बाबासाप ना मिलते इसलिए जो यहां की स्थाप्ट शाशक जाती हैं वह पाणी प्पी करकोसाह रहा लाए और ईनकी आश्यवदीर संथों की नाराज की नहीं थी लोग है जो और संतों की तुल्ला करते हैं बाप उर सब्सक्राइब करने ही नहीं चाहिए अपने युक का महन व्यक्ति होता है हमें यह देखना है उन्हों हमारे लिए क्या किया बाबा साब ने देखा संत जो अपने हाथ दोनों ऐसे जोड करके परमपिता परमेश्वर से अपने मुक्ति की आचना कर रहे हैं बाबा साब ने उनी हाथों को संतों के उनी हाथों को एक इस तरीके से बहुत मजबुत मुठी में बद्रा और नाक वहां जो separate electorate का अधिकार लेकर के आये ना वो तो ये जब हमारे इस देश के बोध्धों को मौरियाओं को शाक्यों को जब गुलाम बनाया था 185 इसापूरू में उसके बाद में जो हमें कुछ समनले का मोका मिला तो बाबा साहिब डाक्टर हम बेट करके समय में मिला और उनकी विद्वता के कारण, उनके त्याग के कारण, उनके समर्पण के कारण, उनकी परतिबदता के कारण, उनकी सूजबूच के कारण हमको मिला तो इसलिए हम बाबा साहब डांक टम बेट करके पिर्चताई रिणी हैं और रिणी हम उन अंग्रेज़ों की भी पिर्चते है ये साने आटे हमें न हम फूले मिलते ना बाबा साहब मिलते यह तो बहुत हराम से समझ मारा आ जाती है अक्ति के हैं। इस भारत वर्ष के पठल पर उनका जो आगबन होता है यद पर उनको बहुत पीडाएं जेलनी पड़ी बाबा साहिब डांग टंबेट करने जितना अपने जीवन में जहर पिया इतना उनके बात के लोग नहीं पी पाए बाबा साहिब डांग टंबेट करने एक बात जरूर थी कि वो जीवत के मजबूत थे वो जिस चीज की ठान लेते थे उसको करके छोड़ते थे उन्होंने का पानी परकरती परदत चीज है यह धोप और यहवा परकरती परदत सुविदा है इस पर भी अगर बंदन है तो धिकार है मेरे जैसे व्यक्ति को कि मैं अपने समाज को को पानी ना मिला पाऊ एक पानी पीने के लिए सत्याग्रा करन ₤ Α؟ испानी के लिए हम कैते हैं हैँ पानी पीने के लिए उनको सत्या गर्दो करने पड़ा और उनको वहां पर कोई जमीन नहीं मिली साब अपना कार करम करने के लिए सारी जमीन जो थे सवानों की थी किसी ने कोई खेत अपना नहीं दिया अब हमारे लोगों को मुसल्मानों के खिलाब भड़काते हैं क्यों भड़काते हैं? वो लिखते पड़ते नहीं और भड़कान में क्यों आ जाते हैं? हकीकत को जानते नहीं देखिए मैं उस बनने खाक को सलाम करता हूँ जिसने बाबासाइब को महाड में काता कि तुम्हें अगर जमीन नहीं मिलती है आओ मेरे खेत में करो तुम अपना सम्मेलन उसी खेत में सम्मेलन हुआ मुसल्मान के खेत में सम्मिलन हुआ और वहीं से बाबा साहिब डांक टम बेटकर फिर महाट के लिए पानी पीने के लिए निकले थे तो आज बाबा साहिब डांक टम बेटकर को पानी पीने के लिए संगर्श करना पड़ रहा है बाबा साहिब डांक ट्रम बेट करको तुम कहते हो तुम डाउन टेविल कॉंफरेंस में ये बात उभर कर आई वो कहते हैं नहीं अंटेचेबल्स आर्दा पार्ट और पार्शल अफ हिंदुईजम ये जो लोग हैं अच्छूत जो लोग हैं गांदी ने जिनको हरी जन कहके गाली दी थी ये हमारे हिंदु धर्म के अभिन अंग हैं मगर बाबा साहब ने कहा कि अगर हम आपके अभिन अंग हैं तो आपके मंदिर में हम जड़ा जाकर देखते हैं जो वो जाने लगे मंदिर में कालाराम मंदिर में कहर मच गया, तूफान खड़ा हो गया, बाबा साहिब डांक टमबेट करके जान के प्यासे हो गए, अरे वो तो जो महार महिलाएं थी उस समय, ये ठाड़ी ठाड़ी महिलाएं, वो बाबा साहिब डांक टमबेट करके उपर गिर गई, कह लिए हम मर जाएंगी, पर अपने 32 में ये लोग कतल कर देते उनको उन्होंने बचा लिया और बाम साहँ जब बच गए तो उन्होंने का कि नंहें मंदीर में जा ना चाते थे हमें मंदर में जाके तुमारे हरी दर्शन से कुछ मिलने वाला नहीस है न वह में कुछ देसक्ता हम तो दुनिया को ये दिखा रहे थे कि ये लोग हमें अपने धर्म का हिस्सा मानते हैं हमें हिंदू मानते हैं मगर इनके मंदिरों में जाने के हमको इजाज़त नहीं है बाबा साहब तो कहते थे जिसके मंदिरों में जाने की इजाज़त तक नहीं है उसमें हमारे लोग प्रो बूती से की कि उनका सारा संसार उनका बुरीध हो गया जब गांधी ने सुना जो पहली रॉन पेमिट कॉंफरेंस में गांधी जी नहीं गए थे उसका वो भाईशकार किया था और बाबा साहिब डांक्टरम बेटकर का जब उन्होंने परवचन सुना यहां बैटकर बाबा स अब हमारा वो समय आ गया है हम भारत वर्ष को अपनी इच्छा के अनुसार चलाएंगे अपनी नीतियों के अनुसार चलाएंगे जब गांधी को यह पता चला कि भारत वर्ष का कोई अंबेटकर नाम का व्यक्ति इतना सुन्दर भापर परवचन दिया है तो गांधी को य ये गांधी जी का वो certificate है जब गांधी जी ये जान नहीं पाये थे कि बाबा साहिब डांक टंबेट का अच्छूत हैं ये उस समय का certificate है जात पता चलते ही हम लोगों की एक दम इस्तिती बदल जाती है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले